गोड्डा का ललमटिया इलाका रणभूमि में हुआ तब्दील। एक तरफ अधिकारी, एक तरफ खड़े रहे ग्रामीण। ईसीएल कराने पहुंची जमीन की घेराबंदी, ग्रामीण पारंपरिक हथियार के साथ हो गए एकजुट। अधिकारी समझाते रहे, इधर ग्रामीण भी अड़े रहे। ग्रामीणों ने कहा, विस्थापितों को अब तक नहीं मिला मुआवजा, बिना नौकरी और मुआवजा अब नहीं देंगे और जमीन। गोड्डा के ललमटिया थाना क्षेत्र में बसडीहा का इलाका रणभूमि में तब्दील हो गया। यहां एक तरफ ईसीएल राजमहल परियोजना के महगामा अनुमंडल प्रशासन का पूरा दलबल मौजूद रहा, वहीं उनके सामने थी बसडीहा, तालझारी व भेरंडा के ग्रामीण, जिसमें महिला पुरुष सभी पारंपरिक हथियार के साथ मौजूद थे। लंबे समय तक ग्रामीणों को समझाने का प्रयास किया गया, लेकिन ग्रामीण नहीं माने। क्या है मामला, आइए जानते हैं। गोड्डा के ललमटिया के इस इलाके में एक और ईसीएल प्रबंधक की ओर महाप्रबंधक खुद मौके पर मौजूद थे। उनका कहना था कि हम उन जमीन की घेराबंदी करने आए हैं जो उन्हें रैयतों ने दी है। वहीं दूसरी ओर स्थानीय लोगों ने एकजुट होकर कहा कि जान देंगे पर जमीन नहीं देंगे।
हमको सिर्फ उनसे बात हम लोगों का कहना है कि ज़मीन नहीं देंगे। ज़बरदस्त वो अपने चला रहा है, देना नहीं चाह रहे हैं। अगर अपना ज़मीन में खड़े रह जाते तो उसमें अपना लाठी चला चला के हमको भगा दे रहा है।
वही ज़मीन सब हम लोग नहीं दे रहे हैं तो वही ज़बरदस्ती लोग बल जबरी यानी फोर्स ला कर के अपना
मतलब ये काम जो अभी यहाँ ECL वाले कर रहे हैं, ये ज़बरदस्ती कर रहे हैं।
हाँ। कर रहे हैं, ज़बरदस्ती कर रहे हैं ईसीएल वाला फोर्स मंगा करके।
तो इसके लिए कोई आप लोगों से बात या आप लोगों से इजाज़त नहीं ली गई है?
कुछ नहीं दिए लिए है।
ᱢᱟ ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱹᱧ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱟᱲᱮ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱹᱧ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱫᱩᱸᱫᱷᱤ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ ᱤᱧ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱫᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱛᱮᱠᱚ ᱡᱚᱢᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱢᱟ ᱞᱟᱭᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱟ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱰᱷᱮᱨ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱤᱧ ᱫᱚ?
ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ECL ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ?
ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱟ ᱡᱚᱵᱚᱨᱡᱚᱥᱛᱤ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱞᱟᱭ ᱞᱟᱭ ᱫᱟᱠᱚ ᱡᱚᱵᱚᱨ ᱵᱮᱜᱟᱨᱟᱢ ᱥᱟᱵᱷᱟ ᱛᱮ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ ᱵᱮᱜᱟᱨᱟᱢ ᱥᱟᱵᱷᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱞᱟ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱚᱵᱚᱨᱡᱚᱥᱛᱤ ᱠᱚ ᱞᱩᱴᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱩᱸ᱾
ᱡᱚᱵᱚᱨᱫᱚᱥᱛᱤ? ECL ᱣᱟᱞᱟ ᱡᱚᱵᱚᱨᱫᱚᱥᱛᱤ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ?
ᱦᱩᱸ, ᱡᱚᱵᱚᱨᱡᱚᱥᱛᱤ ᱠᱚ ᱞᱩᱴᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱮᱜᱟᱨᱟᱢ ᱥᱟᱵᱷᱟ ᱛᱮ᱾
ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾
ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱸ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱵᱷᱚᱨᱥᱟ ᱜᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱚᱢ ᱟᱹᱥᱩᱞ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟᱞᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱪᱟᱥᱟᱣᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱞᱟ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱢᱟᱹᱥᱨᱤ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱨᱟᱦᱮᱲ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱡᱚᱵᱚᱨᱡᱚᱥᱛᱤ ᱞᱟ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ᱾ ᱜᱨᱟᱢ ᱥᱚᱵᱷᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱜᱨᱟᱢ ᱥᱚᱵᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱡᱚᱵᱚᱨᱡᱚᱥᱛᱤ ᱞᱚᱴᱟ ᱫᱟ ᱮᱥᱤᱮᱞ᱾
घंटों दोनों ओर से तनातनी की स्थिति बनी हुई है। आम कॉरपोरेट की तरह ईसीएल प्रबंधन भी लोगों को समझाने बुझाने के लिए मशक्कत कर रही है, लेकिन लोग मानने को तैयार नहीं है।
आखिरकार ग्रामीणों के भारी विरोध के बीच ये खबर छनकर आई है, सिर्फ बसडीहा के कुछ जमीन अधिग्रहण पर सहमति बन पाई। हालांकि इस पूरे मामले पर प्रबंधन की ओर से अपना पक्ष नहीं रखा गया है। जानकारी के अनुसार फिर से ईसीएल प्रबंधन प्रशासन के सहयोग से जमीन अधिग्रहण कर सकती है। हालांकि इसकी पुष्टि अभी नहीं हुई है। ग्रामीण पिछले कुछ दिनों से लगातार विरोध कर रहे हैं। उनका कहना है कि ईसीएल प्रबंधन ने पूर्व में लोगों को ठगने का काम किया है, जिनका नतीजा है कि पूर्व में हुए जमीन अधिग्रहण के बाद विस्थापितों को आज तक मुआवजा और नौकरी नहीं मिली है। इसे बार बार टाला जा रहा है। यही कारण है कि ग्रामीण जमीन देने के लिए तैयार नहीं है। बताया गया है कि जो जमीन रैयतों से ली गई उनके लिए ग्राम सभा से सहमति नहीं ली गई है। कुछ लोगों को प्रबंधन द्वारा अपने पक्ष में कर जमीन ले लिया गया है। ग्रामीणों का कहना है कि ऐसे बगैर ग्राम सभा के भूमि अधिग्रहण को वे नहीं मानते हैं।
अभी अभी फ़िलहाल में क्या आप लोग को आप लोग ग्रामीणों का क्या कहना है इस ज़मीन को लेकर क्या कहना है?
हम लोग तो ज़मीन बगैर नहीं जी सकते हैं, इसीलिए हम लोग ज़मीन नहीं दे पाएँगे।
वहीं ईसीएल की बात करें तो ईसीएल प्रबंधन की एक बड़ी समस्या है कि उसे खनन के लिए जमीन की दरकार है, अन्यथा उनका उत्पादन बंद हो जाएगा। राजमहल परियोजना से एनटीपीसी कहलगांव और एनटीपीसी फरक्का को कोयला आपूर्ति होती है। राजमहल परियोजना को अगर नई जमीन कोल ब्लॉक के लिए नहीं मिलती है तो कोल उत्पादन ठप हो जाएगा और इसका सीधा असर दोनों ही एनटीपीसी पर पड़ेगा। ऐसे में राजमहल परियोजना चाहती है कि जल्द नई भूमि अधिग्रहण कर कोयले का उत्पादन करे, अन्यथा कोलवड़ी के बंद होने की भी आशंका कोल इंडिया द्वारा व्यक्त किया जा चुका है। वहीं दूसरी ओर ग्रामीणों का सीधा कहना है कि उनका विश्वास प्रबंधक पर नहीं है। पूर्व के अनुभव काफी बुरे रहे। वहीं हर कॉरपोरेट हाउस की तरह प्रबंधन नए ब्लॉक को किसी भी परिस्थिति में पाना चाहती है और इस कारण लगातार दोनों पक्षों के बीच आए दिन तनातनी की स्थिति बनी रहती है।
तो हम यहाँ अभी तालझारी के पास हैं और जो भी मामला है हम जानते हैं यहाँ के ग्रामीण जो तालझारी से हैं हम उनसे जानने की कोशिश करते हैं क्या मामला हो रहा है और क्या कुछ हुआ है यहाँ पे कल से लेकर आज तक में।
वही ज़मीन सब हम लोग नहीं दे रहे हैं तो वही ज़बरदस्ती लोग बल जबरी यानी फोर्स ला करके अपना
मतलब ये काम जो अभी यहाँ ECL वाले कर रहे हैं ये ज़बरदस्ती ज़बरदस्ती कर रहे हैं।
हाँ कर रहे हैं, ज़बरदस्ती कर रहे हैं इस वाला फोर्स मंगा करके।
तो इसके लिए कोई आप लोगों से बात या आप लोगों से इजाज़त नहीं ली गई है?
कुछ नहीं दे लिए है। वो एक दो आदमी यानी अपना हिस्सा दे करके चला गया है।
मतलब तालझारी के ही रहने वाले एक दो आदमी अपना ज़मीन दे चुके हैं।
हाँ भाग गया है वो गाँव से।
तो गांव से आप लोग उसको तो शायद बेदखल कर दिए गए होंगे।
नहीं, वो तो है ही, वो तो करना ही पड़ेगा। वो अपने अपने मने मन भाग गया तो हम लोग क्या करेंगे?
तो अभी अभी फ़िलहाल में क्या आप लोग को आप लोग ग्रामीणों का क्या कहना है इस ज़मीन को लेकर क्या कहना है?
हम लोग तो ज़मीन बगैर नहीं जी सकते हैं, इसीलिए हम लोग ज़मीन नहीं दे पाएँगे, नहीं देते।
खेती बाड़ी भी किए हैं।
सब कुछ है, हम लोगों का तो जीवन बसर ये ज़मीन से ही होता है, पीढ़ी बाय पीढ़ी चला जाता है।
आपका नाम क्या हुआ?
भैरव टुडू,
रहने वाले कहाँ से हैं?
तालझारी।
हमको सिर्फ उनसे बात हम लोगों का कहना है कि ज़मीन नहीं देंगे। ज़बरदस्त वो अपने चला रहा है, देना नहीं चाह रहे हैं। अगर अपना ज़मीन में खड़े रह जाते तो उसमें अपना लाठी चला चला के हमको भगा दे रहा है। देना तो हम चाहते नहीं, ज़बरदस्त अपना काम बिना सहमति से काम कर रहा है। बिना सहमति से हम लोगों का सिर्फ कहना था कि अब ज़मीन नहीं नहीं छोड़ेंगे। वो अगर ज़बरदस्त बिना हम लोग को ज़मीन से ही हम जी जाते हैं, इसी से हम खेती होते हैं, इसी से पहुँच जाते हैं। ज़मीन छोड़ना नहीं चाहते हैं। वो अपना ज़बरदस्त गाड़ी उठा उठा के आप मैंने अपना हकीकत कर रहा है। हम लोग का कहना यही है, इसी से हम लोग जीते हैं। हम लोग सिर्फ खेती बाड़ी से नौकरी करना नहीं चाहते और ज़मीन तो हम लोग देना नहीं चाह रहे हैं। सिर्फ ये बात हम लोग का कहना है।
आपके तालझरी गांव में लगभग कितने ग्रामीण होंगे, कितने कितनी आबादी है गांव की आपकी?
लगभग डेढ़ सौ। सिर्फ ECL कंपनियों से हम लोग ज़मीन नहीं देना चाहते। हम लोग गांव वालों, ज़मीन ग्रामीण वालों का कहना है ECL वालों को ज़मीन हम नहीं देंगे।
हाँ, ग्राम सभा भी हो चुकी है मतलब सोलह में कि सेल वाला को ज़मीन नहीं देंगे। सब कुछ मतलब वही मीडिया के होते मतलब थ्रू से भी हम लोग का बाहर किए थे, आउट किए थे। वार्ता भी कई बार हुआ है उसमें।
बात करने आ चुके हैं आप लोग के पास,
हाँ हाँ, वार्ता भी हुआ था पहले। मतलब वो बोला कि अपने वाला पचास फीट अपना तलझारी मौजा से पचास फीट सीमाना मतलब दूरी पर ही अपना खदान कोड़ेंगे।
तोड़ेंगे, लेकिन अभी चीज़ें कुछ और दिख रही हैं।
हम्म। और नहीं, अभी तो ज़बरदस्ती अपना ज़मीन ज़बरदस्ती अपने मनमाने कोई ज़रूरत नहीं पड़ता है।
कोई माटी झुका का कोई मतलब
अभी देखिए, अभी तो इतना फसल हो रहा है तो पर भी मतलब उतना बर्बाद करके अपना काम कर रहा है।
तो आगे आगे आप लोग का क्या कार्रवाई होगा इस चीज़ को लेके? आप लोग मतलब ग्रामीण तो सख्त और इस तरीके से हैं कि आप लोग ज़मीन नहीं दीजिएगा, ECL को देना ही नहीं है, फसल भी आप लोगों की बर्बाद हो रही है। तो साफ तौर पे हम हमारे चैनल के माध्यम से आप क्या कहना चाहेंगे, ECL पदाधिकारियों को क्या कहना चाहेंगे?
क्या उनको बोलेंगे, बोलने के बाद भी वो तो नहीं सुनता है। हम लोग को मतलब देहाती आदमी हम लोग एथी जैसे होता कीड़ा मकोड़े की तरह हो गए हैं और इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं। अभी तो बर्बाद ही कर दिया है। अब मुआवजा के लिए वो खोजेगा हम लोगों को, फिर जाएंगे, उसमें कितना पैसा मांगा नहीं मांगेगा वो तो अलग बात है, लेकिन हम लोगों का तो सब साफ तौर पर है कि प्लस ज़मीन नहीं देना है।
आपका नाम क्या है?
किस्टू हांसदा
तलझरी से।
तालझारी की।
तो आपने देखा पूरी ग्रामीणों की बातें आपने सुनी और ग्रामीणों का कहना है कि ECL प्रबंधन ज़बरदस्ती उनकी ज़मीन को हड़पने के लिए है। इनका जीवन यापन इसी खेतीबाड़ी से होता है, आप देख सकते हैं, और पूरी तरह से निर्भरता इसी पे है और इसलिए भी ये अपनी ज़मीन नहीं छोड़ना चाहते।